नमस्कार फ्रेंड्स, किसी भी पेपर की तैयारी स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है पेपर को जानना। और जैसा कि इंग्लिश में कहावत है listening from the horse's mouth, इसका मतलब कि सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स जो है वहाँ से समझिए चीज़ों को। तो पेपर को समझने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है लास्ट ईयर के पेपर्स को देखना। तो आप सारे लोग 2022 का nimcet देने जा रहे हैं, तो ये nimcet का 2021 का पेपर है जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था। लास्ट वीडियो में मैंने कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, आज फिर मैं कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूँगा nimcet 2021 के। मैंने आपको बताया है कि nimcet 2021 एक बहुत इजी काइंड ऑफ पेपर था as far as reasoning and quant section is concern, a very very easy kind of section, right. मैं तो कई बार बोलता हूं मजाक मजाक टाइप का पेपर था, राइट। पेपर में अराउंड 7 क्वेश्चंस आए थे जो Blood Relation से थे। तो आज वो सारे क्वेश्चन जो 2021 के पेपर में आए हैं Blood Relation से हैं, उनको समझेंगे। जिनको Blood Relation क्लियर नहीं है वो जाकर के एक बार ऐप पर या वीडियोस में उस लेक्चर को एक बार रिवाइज कर सकते हैं, लेकिन इतने इजी क्वेश्चंस है कि कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। Look, they are very simple kind of questions. Let's start understanding. This question came in nimcet 2021. Everybody will go and verify whether I'm saying right or wrong. इसको वेरीफाई कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आया है पेपर में। देखते हैं, दो तीन चीजों को ध्यान रखिएगा, मैं एक बार रिवाइज करा देता हूं। दो तीन छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखिएगा। क्या ध्यान रखना है? जब भी कहीं पे बात होती है रिलेशंस की तो दो तीन तरह के रिलेशंस आते हैं। एक आता है रिलेशनशिप जिसको हम लोग बोलते हैं मैरिज, राइट। तो जब भी मैरिज की बात आती है, I always represented by a straight line. Although I believe कि मैरिज में कभी स्ट्रेट लाइन नहीं होती है, लेकिन मैं हमेशा इसको रिप्रेजेंट करता हूं एक स्ट्रेट लाइन के साथ, right. So if I say A और एक straight line and B, it means what I am trying to say, A is married to B. Now point number 2, this is marriage, right. जब भी मैं बोलता हूं, एक टर्म होता है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सिबलिंग्स, हिंदी में कहते हैं भाई बहन, children from the same parent, that is called sibling. So sibling को I always represent by this symbol C and D. तो if I say C and D are siblings, इसका क्या मतलब हुआ कि सी और डी के पेरेंट्स जो हैं वो सेम है, they are children of same parent, right. Now इसमें एक बात का ध्यान और रखना पड़ेगा आपको, जेंडर ध्यान रखना पड़ेगा। अगर जेंडर का ध्यान आपने नहीं दिया है तो पेपर में आप गलती जरूर करेंगे। तो मैंने एक सिंबल डिफाइन कर लिया है। क्या सिंबल डिफाइन किया?
Square represents male and triangle represents female. तो any time if I draw a triangle, इसका मतलब किसकी बात कर रहा हूं मैं? फीमेल की बात कर रहा हूं। मैं अपने मन से कोई बात नहीं करूंगा, जो भी क्वेश्चन में दिया होगा मैं वही बात करूंगा। तो सिंबल्स को मैंने एक बार फिर से डिफाइन कर दिया। सो if I से, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब सी और डी भाई बहन है, कौन भाई है कौन बहन है नहीं पता, लेकिन इस सिंबल को लगाने के बाद ये क्लैरिटी आ गई कि सी is a mail, मतलब ये भाई है। डी पर कोई सिंबल नहीं है, इसका मतलब क्या है? मुझे इसका जेंडर क्लियर नहीं है। For example if I say C is brother of D, इसका क्या मतलब हुआ? सी डी का भाई है, लेकिन सी तो भाई है ये क्लियर है, लेकिन डी भाई है या बहन है ये क्लैरिटी मेरे पास नहीं है। कई बार इस चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए I draw circle. Circle का मतलब क्या हुआ कि मुझे इसका जेंडर पता नहीं है। एम आई राइट? इतनी बात सबको समझ में आ गई। एक तीसरी बात यहां पर और होगी कभी-कभी, वो क्या होगा? नेक्स्ट जनरेशन की हम लोग बात करेंगे, पेरेंट्स एंड चिल्ड्रन, राइट? तो ये क्या हो जाएगा? नेक्स्ट जनरेशन की बात करेंगे। तो जब भी हम नेक्स्ट जनरेशन की बात करेंगे, I always represent them by a vertical line. This is called vertical line, right? Give you an example. Let's give you an example. If I say A is husband of B, तो एक बात क्लियर हो गई, husband means male, A is male, husband of B, दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया कि बी क्या है, फीमेल है। याद रखिएगा कि हमारे यहां क्वेश्चंस में सिर्फ male female heterogeneous marriage is allowed, right? बाकी और चीजें अलाउड नहीं है क्वेश्चंस में। और ये मैरिड कपल है, इनके दो किड्स हैं, C and D, and C is brother of D. D का जेंडर क्लियर नहीं है। ये जो वर्टिकल लाइन है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है? This is representing next generation. A and B is one generation, C and D is other generation. Let's say C is married to E now, C is male, he will get married to female. और फिर एक और जनरेशन आ गई एफ, राइट? तो एफ क्या है? सी और ई का किड है, और इसका जेंडर मुझे अभी क्लियर नहीं है, ये मुझे इस डायग्राम से समझ में आ रहा है। ऐसे ही कुछ डायग्राम बनाएंगे। मैंने बहुत जल्दी जल्दी पांच मिनट में आपको रिवाइज करा दिया है। जिनको ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो मेरे किसी और वीडियो में जाकर के इसको समझ ले, राइट? एक बार प्रॉपरली पढ़ लें, because it is a very important topic, paper में बार बार आता है।
So guys look at the problem. Concept मैंने आपको रिवाइज करा दिया है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत पेन लेने की, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Let's look at the problem. अब यहां पर देखो क्या लिखा है, एक सिंबल बना है, P और Q बना हुआ है, लिखा है means P is mother of Q। इस पे भी ध्यान रखिएगा, कई बार उल्टा लिखा होता है, Q is mother of P, तो कौन किसका मदर है, कौन किसका फादर है, ये बात ध्यान रखिएगा, राइट। एक बात और क्लियर हो गई, इस सेंटेंस को देखिए, P is mother of Q, P का जेंडर क्लियर हो गया that P is female, P is mother of Q, लेकिन इस सेंटेंस से मुझे बिल्कुल क्लियर नहीं हुआ कि Q का जेंडर क्या है, right. P is mother of Q, Kala Devi is mother of X। अब X बोला है तो X लड़की भी हो सकता है और लड़का भी हो सकता है, जेंडर क्लियर नहीं है by this statement, am I right? कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट होगा मुझे लिख के बताइएगा कमेंट बॉक्स में, राइट। सो ये सेंटेंसेस दिए हैं, P, this symbol Q means P is sister of Q, again gender of P is clear, P is brother of Q and P dollar Q means P is father of Q. Which of the following means R is the brother of T? चलिए मुझे एक बात बताइए, R is brother of T का क्या मतलब हुआ? R का जेंडर तो क्लियर हो जा रहा है कि R क्या होना चाहिए, मेल होना चाहिए। T के बारे में जेंडर क्लियर नहीं है, कोई बात नहीं, आइए देखते हैं। R is the brother of T. Look at this, कितना सिंपल क्वेश्चन है देखिए। S hash T, hash का मीनिंग क्या है? हैश का मीनिंग है that P hash Q means P is brother of Q, so S hash T means S is brother of T. ये बिल्कुल क्लियर दिखाई पड़ रहा है, S is brother of T, साफ साफ दिखाई पड़ रहा है, लिखा हुआ है P hash Q means P is brother of Q, so S hash T means S is brother of T. तो हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? S is brother of T. मुझे T का जेंडर नहीं पता, which is not required. Now R hash S, इसका मतलब क्या हुआ? What does it mean? R is brother of S. ओह, तो एक बात क्लियर हो गई, आर एस का भाई है, एस टी का भाई है। एक चीज क्लियर है बिल्कुल कि आर क्या होगा, टी का भाई होगा। This is your answer. कितना सिंपल क्वेश्चन है, अगर प्रैक्टिस थोड़ी सी ज्यादा होती, अगर आपने मुझसे महीने दो महीने भी पढ़ा होता तो आपको दिख जाता कि बॉस यही आंसर है, किसी और को चेक करने की जरूरत नहीं है। ऑब्जर्वेशन स्किल, मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूं कि पेपर आपके ऑब्जर्वेशन स्किल को चेक करेगा, ऑब्जर्वेशन स्किल को चेक करेगा, तो start observing the things, right. अच्छा कहीं और देख लीजिए, इसको देखिए, ये सिंबल क्या रिप्रेजेंट करता है?
mother means P is mother of Q. <laughs> इसका मतलब है R is mother of Q. Mother का मतलब फीमेल, जो फीमेल है वो ब्रदर नहीं हो सकती, इसका मतलब ये ऑप्शन आंसर नहीं है। यहां देखो R Q is sister of R, लेकिन यहां से कहीं पर भी आर का जेंडर क्लियर नहीं हो रहा है, this can not be the answer. इसको देख लीजिए, डॉलर, इसका मतलब यू जो है वो टी का फादर है, राइट, एस यू का ब्रदर है, और आर क्या है, मदर ऑफ, this symbol का मीनिंग क्या है, मदर ऑफ क्यू। तो आर इज मदर, जो मदर है वो ब्रदर हो ही नहीं सकती, because mother क्या होगी, फीमेल होगी, ब्रदर क्या होगा, मेल होगा। Obviously this is the answer. तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं यहां पर, जैसे ही क्वेश्चन आता है वो डायग्राम बनाना स्टार्ट कर देते हैं सारे ऑप्शंस का। बिल्कुल मत कीजिए, एक बार ध्यान से ऑब्जर्व कर लीजिए, आपको साफ-साफ दिखाई पड़ जाएगा which is the answer, right. Let's move to the next problem. मेरे वीडियो को पॉज कर दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने आप अटेम्प्ट कीजिएगा and then see what I am doing in the question. Now look at the problem. ये भी nimcet 2021 का क्वेश्चन है। In a family of 6 persons, एक एक वर्ड, एक एक सेंटेंस, एक एक कॉमा, एक एक फुल स्टॉप पे ध्यान देना है, राइट। समझिए, in a family of 6 persons A B C D E F, there are 2 married couples. 2 married couples, दो लोग हैं जो मैरिड कपल्स हैं, राइट। 2 मैरिड कपल्स मतलब 4 लोग। D's grandmother, grandmother means what? Gender clear हो गया। D's grandmother, okay, D's grandmother means female. Triangle से मैं किसको रिप्रेजेंट करता हूं? फीमेल को रिप्रेजेंट करता हूं, मैंने आपको पहले ही बता दिया। ग्रैंडमदर की किसी ना किसी से मैरिज हुई होगी। D is grandmother of A and mother of B. D is mother of B, इसका मतलब इनका जो नेक्स्ट जनरेशन है उसमें कौन आ रहा है? बी आ रहा है। And grandmother of A, मतलब ए कहां पर आएगा? ये थर्ड जनरेशन में आएगा। क्या मेरी बात समझ में आ गई? Grandmother, mother and next generation. Okay. C is wife of B, ध्यान से देखिए, C is wife of B, wife का मतलब फीमेल, इसका मतलब सी फीमेल है। अगर सी फीमेल है तो उसका हस्बैंड क्या होगा? डेफिनेटली मेल होगा। C is wife of B, तो एक बात समझ में आ गई कि बी क्या है, ये मेल है और इसकी वाइफ है सी जो फीमेल है।
Okay, F is granddaughter of A, F is granddaughter of E. अब एक फैमिली की बात हो रही है, एफ जो है ई का ग्रैंड डॉटर है, तो अब ई कहां पर आ सकता है? सिर्फ एक सिचुएशन है, ई यहां पे आएगा, एफ यहां पर आएगा और ए यहां पर आएगा, because A was there in the third generation. अच्छा, अब बोला है F is granddaughter of E, इसका मतलब एफ कैसी है? एफ जो है वो फीमेल है। क्या सबको मेरी बात समझ में आ गई? फिर से देख लेते हैं एक बार। D is grandmother of A and mother of B. D is grandmother means female, grandmother of A, A third generation में आएगा, मैंने नाम लिख दिया था वहीं पे। And mother of B, D B की मदर है, तो D is married to somebody and then उनका एक किड है, उसका नाम क्या है? बी। फिर उसने लिखा C is wife of B. इस सेंटेंस से मुझे क्लियर हुआ कि जो बी है वो मेल है, बी is male and उसकी वाइफ कौन है? C. B and C are one married couple. इसने साफ साफ कहा है टू मैरिड कपल्स हैं, एक मैरिड कपल ये हो गया, एक मैरिड कपल ये हो गया। एंड अब बोल रहा है D is grandmother of A, तो ए कौन होगा? इन दोनों का किड होगा, बच्चा होगा। और उसने बोला है F is the granddaughter of E, granddaughter है, इसका मतलब क्या होगा? ये थर्ड जनरेशन में आएगी और जिसकी ये ग्रैंड डॉटर है वो कहां होगा? फर्स्ट जनरेशन में होगा। This is the structure. Clear with everybody और नॉट? अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस ज्यादा है तो ये फिगर सेकंड्स में बनती है, इससे ज्यादा की आपको रिक्वायरमेंट नहीं होती है, just a matter of seconds, fraction of seconds. Now what is the question? Which of the following is true? A is brother of F. क्या ए का जेंडर क्लियर है क्या? नहीं क्लियर है। इसमें से किसी भी सेंटेंस में ए का जेंडर क्लियर नहीं है। बोल रहा है D is grandmother of A, D A की ग्रैंड मदर है, डी का जेंडर क्लियर है, ए का जेंडर क्लियर नहीं है। नाउ किसी और सेंटेंस में ए यूज भी नहीं किया है, तो मुझे ए का जेंडर पता नहीं है। What he is saying, A is brother of F, no. True का मतलब 100% ट्रू, तो ये स्टेटमेंट 100% ट्रू नहीं है, it may be true. तो अगर क्वेश्चन में पूछा होता which of the following may be true, this may be true, but this is not 100% true. Am I right? Now A is sister of F, 50% truth है, हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, may be true. D has two grandson, D has two grandson, no definitely not, क्योंकि एफ तो ग्रैंड डॉटर है, तो दो ग्रैंडसन होने का तो सवाल पैदा ही नहीं होता। This is again the wrong sentence, this is the right one. So your answer has to be none of these. Clear? सबको समझ में आ गया?
ये दूसरा क्वेश्चन था पेपर में आया हुआ। डेटा पढ़ लीजिए, सेम डेटा है। In a family of 6 persons A, B, C, D, E, F, there are 2 married couples, 2 married couples. D is grandmother of A and mother of B. C is wife of B and mother of F. ठीक है, F is the granddaughter of E. Same data है जो इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन में देखा था। अच्छा, दोबारा क्वेश्चन का पूरा डेटा दिया हुआ है, इसका मतलब अब आपको रीड करना पड़ेगा। कभी-कभी क्या होता है कि ऐसा एक डेटा दिया है, इसके पर बेस्ड 4-5 क्वेश्चंस हैं, तो आपने एक बार फिगर बना लिया, बार-बार बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है, कभी-कभी कोई एक दो सेंटेंस चेंज कर देता है, जस्ट 1 और 2 सेंटेंसेस हैज बीन चेंज्ड, तो उसके चेंज करने से क्या होगा, फिगर चेंज हो जाएगी। इसलिए आपको इसको समझना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, राइट। तो एक बार देख लिया, ध्यान से देख लिया कि नहीं यार फिगर तो सेम बन रहा है, तो फिगर बना लेते हैं इसका, एक बार फिर से बना के देख लेते हैं। D is grandmother of A and mother of B. D is grandmother of A and mother of B. D is married to somebody और D is mother of B. Marriage and then a kid. D is mother of B. C is wife of B. C B की वाइफ है, तो सी वाइफ है मतलब फीमेल है, और बी क्या होगा, उसका हस्बैंड है, इसका मतलब मेल हो गया। And mother of F, C is mother of F, तो ठीक है, C is mother of F. F is granddaughter of E. F जो है वो ग्रैंड डॉटर है किसकी, ई की, तो एफ के फादर का फादर ई, इसका मतलब ई क्या हो गया, डी का हस्बैंड हो गया। और एक बात और कही थी, D is grandmother of A, D is grandmother of A, gender of A is not clear. Same figure बना है, कभी-कभी चेंज भी हो सकता है if they change 1 और 2 लाइंस, तो उस पर फोकस जरूर कर लीजिएगा एक बार। How many male members are there in the family, अब तक आप आंसर समझ गए होंगे, क्या मेरे आंसर बताने की जरूरत है, देख लीजिए। ई मेल है, बी मेल है, डी सी एफ फीमेल है, लेकिन मैं फिर उसी क्वेश्चन पे वापस आ गया, उसी प्रॉब्लम पे, कि मुझे पता ही नहीं है कि ए का जेंडर क्या है, वेदर ए is female और मेल, राइट। तो I can't say कि whether there are 2 males in the family और there are 3 males in the family, maybe there are 2 और 3 males in the family, so I can not answer. तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड। मैं डिटरमाइन नहीं कर सकता बाय द गिवन इंफॉर्मेशन। कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर सीबीडी होगा कि नन ऑफ दीज होगा। सीबीडी होगा, CBD means can not be determined, because इतनी इंफॉर्मेशन में आप कुछ भी कर लीजिए आप डिटरमाइन नहीं कर सकते, राइट। नन ऑफ दीज क्यों नहीं होगा? नन ऑफ दीज तब होता है जब इन तीनों में से कोई भी आंसर नहीं होगा, तो तीसरा वाला तो आंसर है, इसका मतलब हम नन ऑफ दीज आंसर नहीं करेंगे। I will go with can not be determined. चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं।
ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में आए हैं 2021 में, और अब तक का मुझे लगता है शायद सबसे इजी पेपर था 2021 का as far as reasoning section is concerned, quant section is concerned. Same data है तो फिगर भी सेम बनेगा, बना लेते हैं same figure, right. This is a figure जो हमने इससे पहले ही बना ली थी। सबका जेंडर क्लियर है, the only thing which is not clear is the gender of A. Now what is C to A? C का ए से क्या रिलेशनशिप है आपको पता है। C is mother of A, right? C is mother of A, तो बहुत क्लियर है that C is mother of A. अच्छा, इसका क्वेश्चन अगर चेंज कर दें, if I से how what is A to C, अगर मैं ये क्वेश्चन पूछता what is A to C, तो उस कंडीशन में आंसर हो जाता can not be determined. Why can not be determined? Because A बेटी है या बेटा है ये मुझे पता नहीं है, so I will go with can not be determined. एक एक वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, that is very important, right. Let's solve one more problem. Same data same problem, right. तो हम सॉल्व कर सकते हैं, फिगर हम ऑलरेडी बना चुके हैं, लेकिन मैं बार-बार बोल रहा हूं because her question में डेटा बार-बार लिखा गया है, तो चेक जरूर कर लीजिएगा पेपर में, मे बी कुछ ने कोई एक आध लाइन चेंज कर दी हो तो आंसर चेंज हो जाएगा। ये आपका फिगर है जो आपने बना रखा है। Who among the following is one of the couples? Couple word का मतलब होता है जो मैरिड हो आपस में, उनको यहां पर कपल बोलते हैं। सी डी, नो भाई, C and D is not married couple, साफ-साफ आपको दिख रहा है। D E, yes, D is a married couple, husband and wife. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? D is the answer. Clear है? कोई डाउट नहीं इस क्वेश्चन में? एक क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं।
इस क्वेश्चन में आइए, जरा वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए अपने आप, राइट। फिर हम लोग बात करते हैं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। Take your time, take one and half minute, right. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस को अपने आप सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अगर मैं आपको कोई चीज पढ़ा रहा हूं और आपको लग रहा है कि समझ में आ गया है, ये उतना ही गलत है जितना मैं बोलूं कि मैंने वीडियो देख करके स्विमिंग सीख ली है, नहीं सीख सकते हैं। हॉर्स राइडिंग नहीं सीख सकते हैं, राइट। मार्शल आर्ट्स नहीं सीख सकते हैं। अब मैं बोलूंगा कल से मैं वीडियो देख के कमांडो ट्रेनिंग करूंगा, not possible. उसके लिए आपको फील्ड पे उतरना ही पड़ेगा। तो सेम थिंग is here, इस सारे क्वेश्चंस को आपको अपने आप अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा। इस क्वेश्चन को देखिए, आप जब पेपर में देखेंगे तो आपको कई बार दिखाई पड़ेगा कि पेपर में भी गलतियां होती हैं, राइट। इस क्वेश्चन को देखिए जरा सा, आते हैं, पूछ रहा है the following means N is definitely a daughter of L. N जो है वो डेफिनेटली डॉटर है किसका, एल का। एन को एल का डॉटर होना चाहिए। एल का जेंडर क्लियर नहीं है, एल मेल फीमेल कुछ भी हो सकता है, लेकिन N should be daughter of L, मतलब डॉटर का मतलब फीमेल, पहली चीज तो फीमेल होना चाहिए। आप जरा इसमें देखिए, पहला ऑप्शन देखिए, इस हैश का मीनिंग क्या है? हैश का मीनिंग है ब्रदर। कौन किसका ब्रदर है? M is brother of N, L is brother of N, ठीक। इसका मतलब एल जो है वो एन का ब्रदर है, एम एन का भाई है, एल एम का भाई है। मेरे भाई का भाई मेरा भाई हुआ, तो एल जो है वो एन का क्या हो जाएगा, भाई हो जाएगा। इसने क्या बोला है, डॉटर ऑफ एल, इसका मतलब ये तो हो ही नहीं सकता। पॉइंट क्लियर है? दूसरे पे आते हैं, N is definitely a daughter of L. इस सिंबल को देखिए, ये सिंबल का मीनिंग क्या है? Means P sister of Q. तो इस सिंबल का मीनिंग क्या हुआ, N is sister of L. ये बोल रहा है डॉटर ऑफ एल, नहीं हो सकता, this can not be the answer. यहां देखिए, ये सिंबल का मीनिंग है P sister of Q means L is sister of N. जो सिस्टर है वो डॉटर कैसे हो सकती है, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि यहां ये भी आंसर नहीं हो सकता। अब यहां आ जाते हैं, यहां देखिए, इस सिंबल को देखिए, हैश का मीन्स है brother, P is brother of Q, P पहले है क्यू बाद में, एन पहले है एम बाद में। इसका मतलब एन जो है वो ब्रदर है, ब्रदर का मतलब क्या होता है, मेल। इसका मतलब एन किसी भी हालत में किसी का भी डॉटर नहीं हो सकता, because वो मेल है, ब्रदर है। इसका मतलब ये ऑप्शन भी गलत है। ये एक ऐसा क्वेश्चन आया था पेपर में जिसके चारों ऑप्शंस गलत थे। जो मेरे पास क्वेश्चन पेपर है इसमें चारों ऑप्शंस गलत हैं, तो आपको इसमें से कोई भी मार्क नहीं करना चाहिए था, just leave the question, right. एक क्वेश्चन और कर लेते हैं।
चलिए इसको देखते हैं। सेम वैसे ही क्वेश्चन है, बना लीजिए diagram. Then how is K related with N? K और एन का रिलेशनशिप चाहिए, ठीक है, फाइंड आउट कर लेते हैं। लॉजिक वही है, वीडियो को पॉज कर दीजिए, क्वेश्चन को खुद ब खुद सॉल्व कर लीजिए, राइट। बताइए, K is related with N, K का एन से क्या रिलेशनशिप है? सबसे पहले इसको देखिए, एम हैश एन, हैश का मतलब क्या होता है? ब्रदर। इसका मतलब एम जो है वो एन का ब्रदर है और ब्रदर का मतलब होता है male. L, this symbol M, this symbol means sister, इसका मतलब एल क्या है? एम की सिस्टर है, सिस्टर मतलब फीमेल। ये भी क्लियर हो गया। ये जो सिंबल बना हुआ है ट्रॉफी टाइप का, इसका मतलब क्या है? Mother of, P is mother of Q, जिसका नाम पहले लिखा है वो मदर है। K is mother of L, जो एल की मदर होगी वही एम की मदर होगी, वही एन की मदर होगी। इसका मतलब ये हुआ K is mother of L, कोई फादर भी होगा जिसके बारे में हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है। पूछा क्या है? How is K related with N, K का एन से क्या रिलेशनशिप है? साफ-साफ दिख रहा है एन की सिस्टर की मदर है, इसका मतलब एन की भी मदर है। या आंसर क्या हो जाएगा? Mother is the answer. So that's a very simple kind of question जो आपके पेपर में पूछा गया था, राइट। 2021 के पेपर में तीन क्वेश्चंस आए थे। There were three question which are based on data interpretation, right. Data interpretation मैं बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा कई सारे वीडियोस में। अभी फिलहाल देखते हैं जो क्वेश्चंस वहां पे आए थे। कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, just apply bit of common sense, और जो भी नाइन टेंथ में हमने पढ़ा है स्टैट्स के बारे में, डेटा के बारे में हमने पढ़ा है, that is more than sufficient, उससे ज्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है। देखते हैं इस क्वेश्चन को। हाँ, थोड़ा सा कैलकुलेशन सीखने की जरूरत है, that I will take care. So come here, look at the question. A company produces 5 different products, 5 product in lakh number of packs during 2005 and 2010 as shown in the bar graph. देखो बहुत क्लियर दिखाई पड़ रहा है, क्या है 2005 एंड 2010 दो डेटाज हमारे पास हैं। तो ये वाला जो ग्राफ है blue, that represent 2005, red represents 2010। सबको समझ में आ रहा है। ओके, 5 प्रोडक्ट्स हैं, product A B C D and E. So if somebody ask me what is the sale of product, production of product A in 2005, तो मैं यहां पर डेटा चेक करूंगा। अगर 10 की बात करेगा तो मैं डेटा मैं यहां पे चेक करूंगा। इसके अलावा कुछ भी नहीं इस क्वेश्चन में। Let's understand the question. During the period 2005 to 2010, the minimum rate of increase in sales in the case of, सबसे कम इंक्रीज किसकी सेल्स में हुआ है ये आपको बताना है। Look at the problem, such a simple problem. अच्छा, कई सारे बच्चे यहां पर कैलकुलेशन शुरू कर देंगे। Please don't do calculations, right? Calculation कहां करनी है, कैसे करनी है, मैं आगे बताऊंगा। इस क्वेश्चन में कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं थी। Just apply your common sense, just apply your observation skill, just apply. Look at the problem. Look, 2005 में प्रोडक्ट ए का सेल्स कितना है? ऑलमोस्ट 20। एंड 2010 में कितना सेल्स है? अराउंड 50। अंदाजा लगाने के लिए, सिर्फ अंदाजा लगाने के लिए। कितने टाइम्स है? सेल्स 2.5 टाइम्स हो गया है almost. Am I right? Almost 2.5 times sale हो गया है। Look at this, this is almost 6, this is 37, 6 6 या 36, इसका मतलब ऑलमोस्ट 6 टाइम्स हो गया। Almost, I am saying almost. Look at this, 5 and 10, इसका मतलब सेल डबल हो गया है। 7.88 is almost 8, this is 12, almost 1.5 times हो गया है। 14.97 almost 15 and this is almost 30। इसका मतलब ये हुआ कि नियर अबाउट सेल डबल हो गया है। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? क्या इसके लिए किसी कॉपी या पेन की जरूरत थी? थोड़ा सा भी ऑब्जर्व कर लेते तो साफ-साफ दिख रहा था कि बॉस ये यहां पर सेल 1.5 हो रहा है, ऑलमोस्ट 50% के आसपास बढ़ रहा है, यहां पर 100% बढ़ रहा है बिकॉज डबल हो रहा है, यहां पर ऑलमोस्ट डबल हो रहा है। अच्छा, एक और चीज देखिए, 5.01, 10.19, ये डबल से ज्यादा है। 5.9, uh, 14.97 एंड 29.14, ये भी डबल से ज्यादा है। Oh, sorry, 14.97 is almost 15, this is 29, इसका मतलब ये डबल से कम है। 2 माइनस का मतलब हो गया डबल से कम है। ऐसे अंदाजा लगाता हूं पेपर में, मैं बहुत सॉल्व नहीं करता पेपर में, जस्ट अंदाजा लगा लीजिए। 5.93 इज ऑलमोस्ट 6, दिस इज 37, 6 टाइम से भी ज्यादा है, 6 प्लस 20 एंड 48, 2.5 टाइम से थोड़ा सा कम है। This is the data.
पूछा क्या है? During the period 5 to 10 the minimum rate of increase in the sales. Minimum increase किसमें हुआ है? 2 plus, 2 minus, 6 plus, 2.5 minus, 1.5। यही आपका आंसर है। The answer is C, that is product D. तो अगर मैं इस क्वेश्चन को कर रहा होता तो मुझे पेन लगाने की भी जरूरत नहीं थी, मैं सिर्फ ऑब्जर्व करता और आंसर दे देता, राइट। तो अभी डेटा इंटरप्रिटेशन को हम लोग बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे, कुछ बहुत टफ क्वेश्चन भी अलग-अलग वीडियोस में डिस्कस करेंगे। आज मैं डिस्कस कर रहा था आपसे 2021 का पेपर। वही सेम डेटा है आपके पास, डेटा में कुछ भी चेंज नहीं है। What he is asking, the sales have increased by nearly 55% from 2005 to 2010 in case of, किस प्रोडक्ट में सेल 55% के आसपास है? देख लीजिए, मैंने अभी आपको दिखा शो किया था कि ये ऑलमोस्ट 2.5 टाइम्स हो रहा है, ये ऑलमोस्ट 6 टाइम्स हो रहा है, ये ऑलमोस्ट डबल हो रहा है, ये ऑलमोस्ट डबल हो रहा है, ये ऑलमोस्ट 1.5 हो रहा है। इसका मतलब यहां 50% के आसपास ग्रोथ होगी, राइट। यहां पर 100% के आसपास, यहां 100% के आसपास, यहां 500% के आसपास और यहां पर अराउंड 150% के आसपास। अब तक आप समझ गए होंगे आपको आंसर कहां टिक करना है। उसने पूछा है नियरली 55%, नियरली 55% का जो ग्रोथ होगा वो प्रोडक्ट डी में होगा। Product D is the answer. So answer is on the observation only. Okay guys, so I have covered all the questions from family tree, or some people call it as Blood relation which have come in last year paper. जो लास्ट ईयर के पेपर में क्वेश्चंस आए थे वो मैंने कवर अप कर दिए। आज की क्लास का बोनस, ये भी एक क्वेश्चन था जो पेपर में आया था, ओरल क्वेश्चन है, पेन लगाने की जरूरत नहीं है। A very simple oral problem, ध्यान से देखिए। ऐसे कई सारे क्वेश्चंस पेपर में आते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग, राइट। कुछ करने की जरूरत नहीं है, very simple common sense problem. Look at the question. In a class of 50 students, oral question है, पेन मत लगाइएगा, एक मिनट के लिए पॉज कर दीजिए वीडियो को और क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए, अटेम्प्ट कर लीजिए, and then look at the answer. Oral question है। In a class of 50 student, Raghu's rank is twice that of Paul. Okay, no problem. There are 10 students who ranked worse than Raghu. 10 बच्चे ऐसे हैं जो रघु के बाद आते हैं। There are 50 students. Raghu कौन से नंबर पे होगा? 40 नंबर पे होगा।
और उसके बाद में कितने और स्टूडेंट्स होंगे? चार और स्टूडेंट्स होंगे। अगर मेरा रैंक 40 है, क्लास में 50 स्टूडेंट्स हैं, तो मेरे बाद कितने बच्चे हैं? 10 बच्चे हैं। 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 up to 50. There are 10 students who are behind me. Point clear? Oral बात है, पेन लगाने की जरूरत नहीं है, राइट। अब बोल रहा है ये किसका रैंक हुआ? There are 10 students ranked worse than Raghu. तो रघु का रैंक कितना हो गया? रघु का रैंक इज 40। इसका मतलब रघु का रैंक इज 40, राइट। अब बोल रहा है Raghu's rank is twice that of Paul. Raghu की रैंक जो है वो पॉल से ट्वाइस है। तो रघु की रैंक अगर 40 है तो पॉल का रैंक क्या होना चाहिए? पॉल का रैंक शुड बी, पॉल का रैंक शुड बी 20। 20 का डबल कितना होता है? 40 होता है। This is the rank of Paul. तो your answer should be 20। तो अगर थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए तो it's a very simple kind of paper. और जो मैंने प्रॉमिस आपसे किया था कि पेपर में आने वाले 40 क्वेश्चन 20-25 मिनट्स में आप सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर इसी तरह मैं और पेपर्स का एनालिसिस लूंगा तो आपको ये रियलाइज हो जाएगा whatever I am saying is right. Okay guys, thank you very much, bye bye.